युवती और उसकी नानी की निर्मम हत्या के बाद घर में लगाई आग। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के बरघाट थाना क्षेत्र में डबल मर्डर का मामला सामने आया है। पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी है। जिले के बरघाट थाना अंतर्गत जन्मखारी गांव में डबल मर्डर की वारदात सामने आई है। रविवार सुबह पड़ोसियों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस को घर के अंदर आंगन में सो रही कांता बाई पति ईश्वरी प्रसाद राहंगडाले सत्तर साल और उसकी नातिन करिश्मा पुत्री प्रताप कटरे अठारह साल का शव रसोई घर के पास मिला है। निर्मम हत्या को अंजाम देने के बाद अज्ञात आरोपित ने घर के अंदर के कमरे में आग लगाकर युवती के कपड़े व अन्य सामग्री को जलाने का प्रयास किया। जांच में घर के कमरों में आगजनी के निशान पाए गए हैं। मृतक नातिन व नानी के सिर में किसी ठोस वस्तु से प्रहार किया गया है। सनसनीखेज वारदात की जानकारी मिलते ही पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह सहित Barghat SDOP Lalit Gathre, forensic team व डाग स्क्वाड मौके पर पहुंच गए। डबल मर्डर के अज्ञात कारणों की छानबीन के साथ ही फरार आरोपियों की तलाश की जा रही है। बरघाट थाना प्रभारी मोहसिन सिंह बैस ने बताया कि युवती के माता पिता नागपुर में ईट भट्टा में मजदूरी का कार्य करते हैं, जबकि घर में युवती के अलावा उसकी नानी रहती थी। अनुमान लगाया जा रहा है कि शनिवार की रात 12 से रविवार सुबह 4 बजे के दरमियान अज्ञात आरोपियों ने युवती और उसकी नानी की निर्मम हत्या की वारदात को अंजाम दिया है। वारदात से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। पुलिस बल पूरी घटना की विस्तृत जांच कर वारदात की कड़ियों को जोड़कर आरोपियों का पता लगाने में जुटी हुई है।